Hello friends, welcome to my channel Eduphile. आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे legendre polynomial, साथ ही साथ हम लोग बात करेंगे orthogonality of legendre polynomial और इस रिलेशन को प्रूव भी करेंगे जो कि मोस्ट इंपॉर्टेंट है हमारे Bsc और Msc के एग्जाम्स के लिए। तो फ्रेंड्स, आप पूरा वीडियो देखिएगा, आपके डाउट्स ज़रूर क्लियर होंगे। legendre polynomial को हम जान लेते हैं पहले क्या होता है। अगर पी एन एक्स कोई पॉलिनोमियल है जिसकी डिग्री एन है तो उसका इंटीग्रेट किया जाए माइनस वन से वन के इंटरवल में, तो उसका integrate P M x into P N x d x is equal to कितना होगा, ज़ीरो, अगर m does not equal to n होगा। Is that clear? अब हमारा नेक्स्ट टॉपिक है generating function for legendre polynomial. Generating function क्या होता है, इसको आपको क्लियर याद रखना पड़ेगा क्योंकि हमारे orthogonality of legendre polynomial के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये। तो one minus two x z plus z square to the power minus one by two summation n is equal to zero integration sorry infinity P n x z to the power n, ये हमारा जनरेटिंग फंक्शन, ये हमारा orthogonality of legendre polynomial जिसको हम लोग प्रूफ करेंगे। तो चलिए आते हैं अपने प्रूफ पे। यहाँ पे मैंने इसको लिया और दो मैंने जनरेटिंग फंक्शन मान लिए पी एन एक्स के और पी एम एक्स के। हमको इसको इसके इक्वल लाना है, प्रूफ करना है, तो मैंने दो फंक्शन ले लिए पी एम एक्स और P N x. Generating function इसका क्या होगा, पी एन एक्स का क्या हो जाएगा, पी एन एक्स का होगा one minus two x z plus z square minus one by two. आपको यहाँ देख सकते हैं जनरेटिंग फंक्शन। ठीक उसी तरह से पी एम एक्स का क्या हो जाएगा, one minus two x z plus z square minus one by two. इस तरह से पी एम एक्स का जनरेटिंग फंक्शन हो जाएगा। इसको मैं इक्वेशन नंबर वन कह दूंगा, इसको मैं इक्वेशन नंबर टू कह दूंगा। मैं क्या करूंगा, इन दोनों इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दूंगा, इक्वेशन वन और इक्वेशन टू। जब इक्वेशन वन और टू को मल्टीप्लाई करेंगे तो minus one by two minus one by two क्या हो जाएगा, माइनस वन, इस तरह से। और इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कुछ इस तरह से हो जाएगा और z to the power m plus n हो जाएगा, क्योंकि a to the power m into a to the power n क्या होता है, क्लास सिक्स में हम लोग पढ़ चुके हैं, a to the power m plus n, तो z to the power n plus m हो गया। अब इसको मैंने कह दिया इक्वेशन नंबर थ्री। पहले मैंने इक्वेशन वन और टू को मल्टीप्लाई किया, फिर नया इक्वेशन आया इक्वेशन थ्री, फिर इक्वेशन थ्री को मैं इंटीग्रेट करूंगा with respect to x between the limit minus one to one, क्योंकि हमारे क्वेश्चन में भी कह रहा है कि माइनस वन से वन के लिमिट में आप करिए। तो माइनस वन से वन के लिमिट में जब हम इंटीग्रेट करेंगे तो इस तरह से मेरा फंक्शन होगा, और मैं इसको इन्वर्स में लिख दूंगा क्योंकि माइनस वन है तो इस नीचे ले आऊँगा, तो one minus two x z plus z square d x, इस तरह से मैंने इसको लिख दिया और इसको मैंने इक्वेशन नंबर फोर कह दिया। अब मैं क्या करूँगा, इसको इंटीग्रेट करने के लिए one minus two x z plus z square is equal to t रख दूंगा। तो जब मैं टी रखूँगा तो इसको डिफ्रेंशिएट करूँगा एक्स के रिस्पेक्ट में, तो ये हो जाएगा minus two z x minus two z d x is equal to d t, और ये तो हमारा कांस्टेंट जीरो हो जाएगा, ये भी जीरो हो जाएगा। हम एक्स के रिस्पेक्ट में कर रहे हैं तो ये हो जाएगा minus two z d x is equal to d t.
Is that clear? तो जैसा कि हमने इसके जगह पे टी पुट किया तो हमारा लिमिट भी चेंज हो जाएगा, माइनस वन से वन अब चेंज होके क्या हो जाएगा, वन प्लस जेड स्क्वायर और वन माइनस जेड का होल स्क्वायर। इस तरह से हमारा लिमिट भी चेंज हो जाएगा। तो अब हमारी नई लिमिट ये आ गई और हम क्या करेंगे, minus one by two z upon t d t is equal to, इस तरह से हमारा इक्वेशन बन जाएगा। अब minus one by two z हमारा क्या है, कांस्टेंट है, तो इसको हम बाहर ले जाएंगे और वन बाई टी का इंटीग्रेशन करेंगे। वन बाई टी का इंटीग्रेशन क्या होता है, log t. One by t का हम इंटीग्रेशन करेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा, लॉग टी। इस तरह से मैंने इसका इंटीग्रेशन किया तो ये क्या हो गया, लॉग टी, और minus one by two z को बाहर कर दिया। इस तरह से मैंने फिर से इक्वेशन को लिख दिया। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जब मैंने इसको upper limit minus lower limit किया इंटीग्रेशन करने के बाद में फॉर्मूला होता है, तो मैंने इस तरह से लिख दिया। फिर minus one by two z log m minus log n लिखा है तो ये हो जाएगा log m by log n और यहाँ पे पावर टू हो जाएगा। फिर उसके बाद क्या हो जाएगा, log m to the power n क्या होता है, n log m, log m to the power n होता है एन लॉग एम, तो यहाँ पावर टू आगे आ जाएगी और टू से टू कैंसिल हो जाएगा और मैं इसको इन्वर्स कर दूंगा तो माइनस साइन भी हट जाएगा। Is that clear? आपको लॉग की प्रॉपर्टी क्लियर होनी चाहिए। इस तरह से मैं इसको लिख दिया। फिर उसके बाद one by z log one plus z minus log one minus z, log m by log n को फिर मैं इससे लिख सकता हूँ। फिर one by z log one plus z को मैं क्या कर दूंगा, एक्सपेंड कर दूंगा, तो ये कुछ इस तरह से हो जाएगा और minus log one minus z को भी एक्सपेंड कर दूंगा तो कुछ इस तरह से हो जाएगा। फिर उसके बाद one by z two z, जब मैं इसको ओपन करूँगा तो माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू जेड और plus two z cube upon three, इस तरह से ये मेरा डॉट डॉट बन जाएगा। फिर उसके बाद जब मैं इसको सॉल्व करूँगा तो मेरा यहाँ पे आ जाएगा टू समेशन जेड की power two n upon two n plus one. फिर मैंने अपने इक्वेशन को फिर से यहाँ पे लिख दिया। Is that clear? फिर अब हम क्या करेंगे, z to the power two n के कॉफिशिएंट को कंपेयर करेंगे या फिर हम कह सकते हैं m is equal to n रख देंगे। तो जब हम m is equal to n रख देंगे तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, यहाँ पे हम लिख सकते हैं टू एम, और यहाँ पे जब m के जगह पे n लिख देंगे तो यहाँ पे भी टू एम हो जाएगा, तो z से z क्या हो जाएगा, कैंसिल हो जाएगा, तो यहाँ टू बचेगा। तो इस तरह से हमारा ये आ जाएगा two by two n plus one. Is that clear? और ये मेरा बन जाएगा, जब हमने n रख दिया तो यहाँ पे हो गया पी एन एक्स का square p square n x d x is equal to two by two n plus one. इसको हम कह देंगे इक्वेशन नंबर फाइव। जब m is equal to n होगा, अगर m is equal to n के ना हो तो क्या होगा, तो माइनस वन प्लस वन से limit p n x p m x d x is equal to zero, इसको हम कह देंगे इक्वेशन नंबर सिक्स। अब इक्वेशन फाइव और सिक्स को जो हम कंबाइन करेंगे तो मेरा इक्वेशन कुछ इस तरह से बन जाएगा। अब ये क्या है, क्रॉनिकल डेल्टा, जिसको हम कहते हैं क्रॉनिकल डेल्टा। इसको हम लोग इसलिए लगा देते हैं क्योंकि प्लस वन है कि ज़ीरो ये हमको क्लियर नहीं है, तो एम एन डेल इसको आप देख सकते हैं, क्रॉनिकल डेल्टा हम बोलते हैं इसको, क्या बोलते हैं, क्रॉनिकल डेल्टा।
और इसकी वैल्यू, इसको हम लोग टेंसर में भी पढ़ चुके हैं। तो क्रॉनिकल डेल्टा अगर m is equal to n है तो इसकी वैल्यू आ जाएगी वन, तो इसकी वैल्यू वन आ जाएगी। अगर ये दोनों इक्वल नहीं है तो इसकी वैल्यू क्या आ जाएगी, जीरो आ जाएगी। Is that clear? तो ये था हमारा orthogonality of legendre polynomial, जो कि Bsc के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इस वीडियो में इतना रखते हैं, आगे की वीडियो में हम लोग कुछ और टॉपिक्स डिस्कस करेंगे। वीडियो देखने के लिए thank you, thank you so much.